अगर आपने इस थम्नेल को देखकर क्लिक किया है इस वीडियो में कि 30 सेकेंड्स में आपको इमेज में नेम लिखना सीखना है तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है आपको सबसे पहले MS Word की फाइल को ओपन कर लेना है दैन आपको इंसर्ट टैप में जाना है और फिर पिक्चर में जाकर आपको कोई भी इमेज जिस पर आपको नाम लिखना है वो सलेक्ट कर लेना है और फिर इसे इंसर्ट करवा देना है तो इस तरह से इमेज आ जाएगा अब आपको स्क्रॉल करकी से पहले तो छोटा कर लेना है कॉर्णर से पकड़कर आप इसे ड्रैग करेंगे तो देखिए यह चोटा होते जा रहा है यह मैंने यहाँ पर इसे पासपोर्ट साइज का बना दिया है अगर आपको पासपोर्ट साइज फोटो बहुत सारे बनाने है तो इसका भी मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है आप चाहे तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं अब आपको जैस अब आपको यहाँ पर अपने नाम लिख़िएं लिक देती हुआ इसे पहले तो बोल्ल कर लीज़े और फिर इसे यहां से सेंटर में कर दीजी अब अगर आप चाहते है कि यहां पर यह जो वाइट वाला है यह ना दिखे यह box इस पर आपको क्लिक करना है दन आपको format का यहां पर option मिलेगा इस पर click करना है आपको shape fill में जाना है और no fill में चले जाना है यहां पर यह text इसले गायब हो गया है क्योंकि वह black color से लिखावा था और मेरा image जो है वह भी black में था मैं क्या करूंगी इससे select कर लूँगी और पहले तो टेक्सर कलर को मैं change कर देती हूं मैं इसे white कर देती हूं आगया text अब अगर आप चाहते है यह जो यहां पर outline दिख रहा है यह भी नहीं शो करें तो आपको फिर से यहां पर format में जाना है और shape outline मे क्लिक करके no outline को select करना है तो देखिए तो अगर आपको यह trick पसंद आई हो तो इसे में friends के साथ share करें और मेरे चैनल को subscribe करें ऐसे ही videos के लिए